नमस्कार, मैं पूनम आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने cooking channel cook with Poonam में। दोस्तों, आज हम आपको बताएँगे कि हम कच्चे आम को साल भर तक के लिए स्टोर करके किस तरह से रख सकते हैं, ताकि अगर हमको बिना मौसम के भी kacche aam की ज़रूरत पड़े तो हम उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि कभी हमको kacche aam की चटनी ही खाने का मन कर दिया, या हमारे घर में कोई मेहमान आ गए उनके लिए हमको चटनी बनानी है, तो फिर हमको सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए हम आपको आज बताते हैं कि हम इसको कैसे साल भर तक के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। मगर उससे पहले हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, और कमेंट करके ये ज़रूर बताएँ कि आपको कैसा लगा। और जो बगल में घंटी का निशान है उसको भी प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए हम देख लेते हैं कि हम kacche aam को स्टोर करके कैसे रख सकते हैं। तो देखिए, हमने एक किलो आम ले लिया है, इसको हम अच्छे से धो लिए हैं दो तीन पानी, और उसके बाद पंखे के नीचे हम रख दिए थे ताकि इसके ऊपर से पानी सूख जाए। अब, अब हम क्या करेंगे कि एक बाउल ले लेंगे और हम आम को पहले छील लेंगे ऊपर से, सारे छिलके हम इसको छील के उतार लेंगे। तो इस तरह जिस तरह से हम आलू छीलते हैं उसी तरह हम छिलनी से इसको अच्छे से सारे छिलके इसके उतार देंगे। और उसके बाद हम आपको बताएँगे कि हम इसको कैसे स्टोर करेंगे। तो इसी तरह से हम सारे आम को जो है छील के रख लेंगे और धुल के हमने पहले ही रख दिया था ताकि इसका पानी सब सूख जाए, इसमें मॉइस्चर ना रहे। तो देखिए, सभी आम हमने छील लिए हैं। अब हम इसको कट करेंगे। तो हम अपने हिसाब से छोटे-छोटे टुकड़ों में इसको कट कर लेंगे। कट आप चाहे जैसे भी करें, छोटा करें या बड़ा करें, छोटे टुकड़े करने में थोड़ा सा रखने में आसानी होती है और अधिक मात्रा में स्टोर हो सकता है। तो इसी तरह हम सारे आम के जितने भी उसके गूदे हैं अंदर से सब हम निकाल लेंगे। देखिए, इतने अच्छी तरह से हमने सारे निकाल लिए हैं। अब हम दूसरे आम को भी इसी तरह, तो देखिए हमारे सारे आम कट गए हैं। अब हम एक इस तरह का जिप लॉक बैग ले लेंगे। अगर आपके पास ये ना हो तो आप एयर टाइट कंटेनर में भी रख सकते हैं। तो इसमें हम सारे आम जो है भर के और इसको हम सील कर देंगे। अच्छे से हम इसको दबा के, ये बंद करने वाला इसमें होता है तो इसको हम अच्छे से सील कर देंगे।
और उसके बाद हम इसको फ्रीज़र में स्टोर करेंगे। तो चलिए हम दिखाते हैं। मैंने पहले से भी दो पैकेट स्टोर करके रख लिया है। तो इस तरह से हम फ्रीज़र में इसको रख देंगे। इसमें ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है। ये देखिए मैंने एक पैकेट ये और एक ऊपर हमने रखा है। दो पैकेट आम हमने पहले भी स्टोर करके रख लिया था और ये हमने वीडियो बनाने के लिए स्टोर किया है। तो इस तरह से हम स्टोर करके रख लेंगे तो हम कभी भी इसकी चटनी या कोई भी ऐसी रेसिपी जिसमें हमको कच्चे आम की ज़रूरत है तो हम उसमें इस्तेमाल कर सकते हैं।